प्रिय विद्यार्थियों, मैं doctor karamveer singh, associate professor, BSR government arts college, Alwar. आज का अपना विषय है British Parliament, ब्रिटिश संसद, House of Lords, Lord सभा। प्रिय विद्यार्थियों, संसद या Parliament ब्रिटेन, ब्रिटिश संसद द्विसदनीय विधायिका है। इसके दो सदन हैं, एक लॉर्ड सभा और एक कॉमन सभा। लॉर्ड सभा इसका उच्च सदन है जो स्थायी होता है। इसकी सदस्य संख्या का बहुत बड़ा भाग पैतृक आधार पर होता है, जो ब्रिटेन के धनिक और उच्च वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है। यह एक रूढ़िवादी सदन है। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि पूर्व में भी मैंने आपको बताया था कि अपन ब्रिटेन के जो परंपराएं का अध्ययन किया था या ब्रिटिश कैबिनेट का अध्ययन किया था, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि ब्रिटेन में परंपराएं अधिक हैं, रूढ़िवादिता अलग है, रूढ़िवादी समाज है, तो उसी रूप में ये भी एक रूढ़िवादी सदन है। कॉमन सभा ब्रिटिश संसद का निचला सदन है जिसके सदस्य जनता के निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं। तो ये स्पष्ट हुआ कि संसद के दो सदन हैं, एक लॉर्ड सभा और एक कॉमन सभा। ब्रिटेन में लॉर्ड सभा उच्च सदन है और कॉमन सभा निचला सदन है। इन दोनों को मिलाकर संसद का निर्माण होता है या संसद बनती है। अब लॉर्ड सभा का जब अपन अध्ययन कर रहे हैं तो लॉर्ड सभा की रचना, उसके विशेषाधिकार, उनकी शक्तियां, लॉर्ड सभा के पदाधिकारी, इस विषय पर भी चर्चा करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो लॉर्ड सभा की रचना के संदर्भ में आपको मैं बताऊं कि लॉर्ड सभा विश्व का सबसे प्राचीन और सबसे बड़ा विधायी सदन है। यह कॉमन सभा की अपेक्षा अधिक पुराना और विशाल है। लगभग एक शताब्दी पूर्व तक लॉर्ड सभा का महत्व कॉमन सभा से अधिक था। ये स्पष्ट हो गया होगा कि पहले ब्रिटेन में लॉर्ड सभा का महत्व कॉमन सभा की तुलना में अधिक था, किंतु वर्तमान समय में या आज लॉर्ड सभा ब्रिटिश संसद का द्वितीय सदन ही नहीं बल्कि महत्व की दृष्टि से भी यह दूसरे नंबर पर है। प्रतिष्ठा, प्रभाव और शक्ति में कॉमन सभा इससे श्रेष्ठतर है। वास्तव में लॉर्ड सभा एक ऐतिहासिक संस्था है। इसकी सदस्यता वंश और धार्मिक पदों के आधार पर होती है, इसलिए लॉर्ड सभा को बेमेल राजनीतिक संस्था भी कहा जाता है। अब सवाल ये उठेगा प्रिय विद्यार्थियों या डियर स्टूडेंट्स, बेमेल राजनीतिक संस्था क्यों कहा जाता है? जैसा कि मैंने आपको पूर्व में अभी निवेदन किया था कि वंश और धार्मिक आधार पर इनका निर्माण होता है, तो इसलिए बेमेल राजनीतिक संस्था है। तो लॉर्ड सभा में लगभग एक हजार सदस्य हैं। इसकी सदस्य संख्या निश्चित नहीं है, यह घटती बढ़ती रहती है। इस सदन में कई श्रेणियों के सदस्य सम्मिलित हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, नंबर वन राजवंश के सदस्य। इसमें कौन होते हैं कि इनकी सदस्य संख्या तीन चार के लगभग होती है और ये बैठकों में भाग लेना अपनी शान के विरुद्ध समझते हैं। दूसरा, आनुवांशिक पियर कुल संख्या के नब्बे प्रतिशत होते हैं। इन पीरों की मृत्यु पर उनका सबसे बड़ा लड़का पियर बनता है। तीसरा, धार्मिक लॉर्ड, इसकी संख्या 26 के लगभग होती है और वे धार्मिक आधार पर बनते हैं। स्कॉटलैंड के पियर, आयरलैंड के पियर, आजीवन पियर, सामाजिक जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में सेवा करने वाले व्यक्तियों को आजीवन पियर बनाया जाता है। इस श्रेणी में स्त्रियाँ भी इसकी सदस्य होती हैं। नेक्स्ट, कानूनी लॉर्ड, इनकी संख्या नौ के लगभग होती है और इनकी नियुक्ति विधि विशेषज्ञों के द्वारा होती है। ये इंग्लैंड के सर्वोच्च न्यायालय का काम करते हैं। अब कुछ इनको विशेषाधिकार भी मिले हुए हैं। लॉर्ड सभा के जो सदस्य हैं उन लॉर्ड सभा के सदस्यों को कुछ विशेषाधिकार की शक्तियाँ मिली हुई हो। नंबर वन, लॉर्ड सभा के सभी सदस्यों को भाषण की स्वतंत्रता है और सदन में सरकार की कड़ी से कड़ी आलोचना करने पर भी उसके विरुद्ध, उनके विरुद्ध कोई मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। दूसरा, संसद के अधिवेशन काल में किसी सदस्य को बंदी नहीं बनाया जा सकता। तीसरा, लॉर्ड सभा के सदस्यों को यह अधिकार भी है कि वे सम्राट के पास व्यक्तिगत रूप से जाकर सार्वजनिक मामलों पर बातचीत कर सकते हैं। कॉमन सभा के सदस्यों को यह अधिकार नहीं है। नेक्स्ट, लॉर्ड सभा के सदस्यों को यह भी अधिकार है कि यदि वे सदन के किसी निर्णय से सहमत न हो तो अपनी असहमति प्रकट करके सरकारी पत्रिका में छपवा सकते हैं। नेक्स्ट, पियर बनाने वाले विधेयक लॉर्ड सभा में पेश होते हैं। नेक्स्ट, लॉर्ड सभा ब्रिटेन के सर्वोच्च न्यायालय के रूप में कार्य करती है। तो कहने का तात्पर्य ये हुआ कि लॉर्ड सभा के सदस्यों को कुछ ये विशेषाधिकार मिले हुए हैं जो कॉमन सभा के सदस्यों को नहीं है। जैसा कि मैंने अभी आपको निवेदन किया था कि लॉर्ड सभा के सदस्यों को यह अधिकार है कि वो सम्राट के पास व्यक्तिगत रूप से जाकर सार्वजनिक मामलों की बातचीत कर सकते हैं, जबकि कॉमन सभा के सदस्य या नहीं कर सकते, या यूँ कह सकते हैं कि कॉमन सभा के सदस्य सम्राट के पास व्यक्तिगत रूप से नहीं जा सकते। अब लॉर्ड सभा की शक्तियाँ क्या हैं, उसके कार्य क्या हैं, इस संदर्भ में आपको बताऊँ कि विभिन्न प्रकार की लॉर्ड सभा की शक्तियाँ हैं। नंबर एक, विधि निर्माण संबंधी शक्ति। विधि निर्माण के क्षेत्र में 1911 के पूर्व तक कॉमन सभा और लॉर्ड सभा की शक्तियाँ लगभग समान थी। पहली बार 1832 में लॉर्ड सभा ने कॉमन सभा द्वारा पारित कानून अस्वीकार कर दिया। कॉमन सभा ने उसे तीन बार पारित किया। तीसरी बार पारित होने पर लॉर्ड सभा के विरोध के बावजूद 1832 का सुधार अधिनियम बन गया। बिल्कुल स्पष्ट हो गया होगा कि 1832 का सुधार अधिनियम बन गया। यहाँ से कॉमन सभा की शक्तियाँ लॉर्ड सभा से अधिक हो गई, यानी कि लॉर्ड सभा की शक्तियों में कमी होने लग गई, क्योंकि वो जब तीन बार विधेयक पास हुआ और इसके विरोध के बावजूद, लॉर्ड सभा के विरोध के बावजूद वो सुधार अधिनियम बन गया। इसी प्रकार कॉमन सभा ने एक अधिनियम 1911 में पारित कर दिया। इसके पश्चात लॉर्ड सभा किसी वित्त विधेयक पर एक माह तक विचार विमर्श कर सकती है, उसे उस विधेयक को अस्वीकार या संशोधन करने का अधिकार नहीं है। कोई विधेयक वित्त विधेयक है अथवा नहीं, यह निर्णय करना कॉमन सभा के अध्यक्ष का अधिकार है। वित्त विधेयक केवल कॉमन सभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है। विधि निर्माण के संबंध में लॉर्ड सभा का मुख्य कार्य अब तो केवल विचार विमर्श तक ही सीमित रह गया है। तो प्रिय विद्यार्थियों, जहाँ तक ये लॉर्ड सभा की शक्तियों का सवाल है कि 1911 से पूर्व तक दोनों को समान शक्तियाँ मिली हुई थी, लेकिन उसके पश्चात विधि निर्माण के संबंध में लॉर्ड सभा की शक्तियाँ कम हो गई हैं, या यूँ कह सकते हो कि केवल ये विचार विमर्श तक ही सीमित रह गई हैं। दूसरा, कार्यपालिका संबंधी कार्य। कार्यपालिका के क्षेत्र में लॉर्ड सभा की शक्तियाँ विशेष रूप से कॉमन सभा की तुलना में बहुत ही कम है। लॉर्ड सभा को मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पास करने का भी अधिकार नहीं है, लेकिन वह शासन और प्रशासन की आलोचना कर सकता है, कार्यपालिका पर नियंत्रण अवश्य रखता है। तीसरा, न्याय संबंधी शक्ति या न्याय संबंधी कार्य। लॉर्ड सभा का अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य न्याय संबंधी है। यह लॉर्ड सभा का विशेषाधिकार है कि जो संसार की किसी भी व्यवस्थापिका के पहले अथवा दूसरे सदन के प्राप्त नहीं है। लॉर्ड सभा ब्रिटेन का सर्वोच्च न्यायालय और अंतिम न्यायालय है, परंतु लॉर्ड सभा के सभी सदस्य न्याय का काम नहीं करते। लॉर्ड चांसलर तथा कानूनी लॉर्ड ही कार्य करते हैं। लॉर्ड सभा का न्याय संबंधी अधिकार क्षेत्र पहले दो प्रकार का था, एक प्रारंभिक ओरिजिनल और एक अपीलीय। प्रारंभिक अधिकार क्षेत्र यह था कि लॉर्ड सभा अपने सदस्यों पर लगाए गए राजद्रोह या अन्य बड़े आरोपों के संबंध में निर्णय करती थी, परंतु उन्नीस सौ उनचास में लॉर्डों के इस विशेषाधिकार का अंत कर दिया गया। परंतु आज भी लॉर्ड सभा अपील संबंधी, यानी कि जो फौजदारी और दीवानी मामला होता है, वो सर्वोच्च न्यायालय है। लॉर्ड सभा का निर्णय केवल संसद कानून पारित करके ही बदल सकती है, यह किसी न्यायालय के द्वारा नहीं बदला जा सकता। तो यहाँ न्याय के संदर्भ में ये कह सकते हैं कि चांसलर के पास और जो सर्वोच्च न्यायालय के पास है वो कुछ शक्तियां अभी इनको मिली हुई हैं। नंबर चार, मननात्मक और आलोचनात्मक शक्ति, आलोचना करने का कार्य। लॉर्ड सभा एक विधायी निकाय की अपेक्षा एक मननात्मक निकाय है, निकाय के रूप में अधिक उपयोगी सिद्ध हुई है। यह महान राष्ट्रीय प्रश्नों के लिए राष्ट्रीय ध्वनि पटल का कार्य करती है। इसके अनेक समय अनुभवशील होते हैं। एक विद्वान है मुनरो, उसने ये बात भी कही थी कि लॉर्ड सभा गैर वित्तीय मामलों की जांच और उसमें सुधार करती है। अवसर पड़ने पर यह प्रत्येक विधेयक के कानून बनने से पूर्व उस पर सार्वजनिक विचार विमर्श के लिए समय देने पर जोर देती है। यह ठंडे मन से सोचने के लिए बाध्य करती है और गर्मी शांत होने देने के लिए सुअवसर प्रदान करती है। उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट है कि संसार के किसी भी उच्च सदन की शक्तियां इतनी कम नहीं है जितनी कि लॉर्ड सभा की हैं। इसलिए यह कहा जा सकता है कि संसार के सभी देशों के द्वितीय सदनों में लॉर्ड सभा सबसे अशक्त है। विधायी और वित्तीय क्षेत्र में लॉर्ड सभा ने अपने सभी महत्वपूर्ण अधिकार खो दिए हैं और अब वह एक विचारात्मक निकाय के रूप में ही अधिक उपयोगी है। तो प्रिय विद्यार्थियों, अब जब नेक्स्ट आपको मैं पढ़ाऊंगा ब्रिटिश संसद के संदर्भ में, तो इसकी आलोचना क्यों की जाती है, आलोचना कैसे की जाती है, इसके ऊपर अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।